हर हर बंबं ओम नमस्षिवाई सभी शीव फक्तों को पावन श्रावन मास की बहुत बहुत बढ़ाई हो भक्तों वेद पुराणों के अनुसार श्रावन मास भगवान बोले शंकर को अत्यंत प्रिय होता है क्योंकि इस माह में शिव भक्त कामणी गंगोत्री गोमुक हरे द्वार आते ही तथा पवित्र कंगा जल्न कामण में भर कर भोले नात को अर्वित करती है इस माह में शिव मंदिरों की शोभा देखने वाली होती है भक्तों तो आईए आज मैं आपको पावन पवित्र कामण गाथा संगीत मैं रूप में सुनाने जा रहा हूं तो एक बार बड़े प्रेम से बोलिए बुले शंकर भग्वान के आओ भगतों शिव के गाथा सुनाओ आओ भगतों शिव के गाथा सुनाओ सावन में क्यों कावड लाते भगतों तुम्हें बताओं आओ भगतों शिव के गाथा सुनाओ आओ भगतों शिव के गाथा सुनाओ गाथा रावन और उसकी शिव भक्ती से सम्बन दित है भक्तों तो भगवान शिव का सुमिरन करते हुई आईए सुनते हैं पावन पवित्र गावन गाथ रावन भगवान शिव का अनन्य भक्त था उसके मन में परमिच्छा थी कि वो भगवान शिव को सदा-सदा के लिए लंका में ले जाए इस हेतु उसने भगवान शिव की घंगोर तपस्या की और यहां तक की उसने एकेकर अपने नोशीष भगवान के चर्णों में समर्भित कर दिये थे इस पर भगवान शिव प्रकट कुए और रावण ने उन्हें वर्दान स्वरूर सदा सदा के लिए लंका में बसने का अनुरोध किया और प्रभु ने ये सुईकार भी कर लिया आगे क्या होता है आए सुनते हैं बोला रावण शंभू स्वामी आप दानियों के दानि मेरी भक्ती को मान दीजे भोले ये वर्दान दीजे मेरे संग लंका को चलिए और सदा को वहां पे रहिए जीवन भर दर्शन करूँगा किरपा से जोली मैं भरूँगा शिव जी फिर वर्दान दीने हो शिव जी फिर वर्दान दीने तुम्रे संग मैं जाओ आओ भक्तों कह था शिव की सुनो आओ भक्तों शिव के गाता सुनाओ शिव जी ने अपना सोरूप पावन शिव लिंग का बना लिया भक्तों और सोयम साक्षार उसमें समागे परन्तु उन्होंने रावन को इस हेतु एक शर्त भी बताई कि यहां कैलाश से तेरी लंका तक यह शिव लिंग तेरे कांथों पर ही रहेगा और इसे लंका में ही भूमी पर रखना ताकि यह भही स्थापित हो सके ध्यान रहे रावन यदि यह शिव लिंग मार्क में बीच में कहीं भी रखा गया तो यह भही स्थापित हो जाएगा और तू इसे लंका ही ले जा पाएगा भतों रावन ने ये शर्त सहर सुईकार कर ली और शिव लिंग को अपने काने बरधर आकाश मार्ग से लंका की ओर चल पड़ा इधर देवी देवता चिन्तित हो गए और भगवान श्री हरी विश्णू के पास आए और बोले हे भगवन यदि भगवान शिव लंका चले गए तो स्रिष्टी का अनर्थ हो जाएगा कुछ कीजिए श्री नारायन कुछ कीजिए रावण मन ही मन हरशाए शिवलिंग को ले करके जाए विश्णू बालक रूप बनाए तिर अपनी माया फैलाए लगुशंका रावण को आई माया अपना फेल रचाई उस पर तो दबाव था बड़ता रावण करता तो क्या करता रावण भूमी उतर के सोचे जाऊं तो कहां जाऊं आओ भगतों गाता शिवल की सुनाऊं आओ भगतों शिवलिंग कांधे पर उठाई रावण लगुशंका के दवाव से भारी परेशानी झेल रहा था बड़ता सोच रहा था जाऊं तो जाऊं कहां करूं तो करूं क्या के तभी बालक बने श्रीहरी विश्नु उनके संदुखा गए रावण ने बालक का नाम पूछा तो उन्होंने अपना नाम बैजू बताया रावण ने बालक से आग रह किया कि वो थोड़ी देर के लिए ये शिवलिंग अपने हाथों में धारन कर ले वो लगुशंका से मिव्रित्व कर स्नान करके शीग्र ही वापस आएगा परन्तु यह आश्वासंगिलिया के जब तक वो वापस ना आए शिवलिंग को वो बालक भूमी पर न रखते श्री हरी भक्तूं यही तो चाहते थे रावन के जाते ही उन्होंने क्या माया रचाई आए ये ये पावन कथा सुनते है रावन लगुशंका को जाए वालक को शिवलिंग पकड़ाए निव्रित हो करके मैं आओ शिवलिंग को वापस ले जाओ विष्णू हरी न केल रचाया शिवलिंग को भूमी धरवाया शिवलिंग वैस था पित कीना खुद को अंतर ध्यान थकीना रावन भूमी शिवलिंग देखा आओ रावन भूमी शिवलिंग देखा सोचा मैं मर जाओ आओ भगतों शिव के गाठा सुनों आओ भगतों शिव के गाता सुनाओ रावण जब लगुशंका से निप्रित्त होकर स्नान करके वापस आता है तो क्या देखता है कि वो बालक अंतरधान हो चुका है और शिवलिंग भूमी पर स्थापित हो गया है उसके प्रान उसके कंठ में आगे भगतों विक्षिप्तों की तरहे शिवलिंग को उठाने का प्रयास कर रहा है परंतु भगवान शिव की शर्त अनुसार शिवलिंग वहीं स्थापित हो चुका था भगत उसके मन में एक उपाय आया वो कावण में जल भर-भर कर लाता और शिव जी को स्नान कराता स्नान कराते कराते भगवान शिव के स्प्रोथ आरती चालीसा और मंत्र का जाप करता रहता सोचता भगवान शिव एक बार फिर प्रसन हो जाएंगे और उसके संग लंका को चले जाएंगे परन्तु शिव जी लिला तो भगवान शिव ही जाने है भगवान शिव ने दर्शन दिये और रावन को समझाया कि हे रावन अब ये शिव लिंग कहीं नहीं जाएगा यहीं स्थापित हो जाएगा चिर काल तक मेरे भक्त कावण लाला कर इस शिव लिंग पर चणाएंगे और पुन्य फल प्राप्त करेंगे आज से इस पावन स्थान का नाम बैजना धाम होगा और श्रावन मास में जो कावणी है यहाँ पवित्र कावण में गंगा जल घर मुझे अर्पित करेंगे जीवन परियंत मेरी कृपा उन कावणियों को राप्त होती रहेगी रावन कावर भर भर लाए शिव लिंग को नहलाता जाए शिव के स्रोत मंत्र को गाए शिव के नाम की अलक जगाए शिव जे ने दर्शन दिख लाया रावन को था तिर समझाया शिव लिंग अब ना जा पाएगा मेरा धाम ये कहलाएगा आज से बैजनात मैं इसका आज से बैजनात मैं इसका पावन नाम धराओं आओ भगतों शिव के गाहता सुनाओं तब से भगतों शिव भगत कामण ये श्रामण मास में पवित्र कामण में गंगा जल भर भर कर लाते ही और पवित्र शिवलिंग को नहलाते ही भान, धतूरा, बेलपत, अक्षक, चंदन, दूर, तही और भित्र से शिवलिंग का अभिशेकर भगवान भोले नात की परम क्रिपा को राप्त करते ही तो आप भी यदि भगवान शिव के क्रिपा को पराप्त करना चाहते हैं तो जीवन में एक बार कामण भर कर अवश्य लाईएगा और शिवलिंग को गंगा स्नान करवाईएगा आप सभी को भगवान शंकर की अनुपंक्रिपा अवश्य प्राप्त होगी तो एक बार भी बड़ी श्रधा और फ्रेम से मेरे साथ बोलिये बोलिये शंकर भगवान की शिव की किरपा पाना चाहो कावण एक बार लाओ गंगा जल से फिर नहलाओ बेल ध दूरा भांग चड़ाओ दूद दही और पुष्प चड़ाओ गी से लेपन भी करवाओ शेद से अभी शेक करवाओ भगतों चंदन किलक लगाओ शिव के चरणों में में भगतों बारी बारी जाओं आओ भगतों गाथा शिव के सुनों